नमस्ते मैं हूँ इरात्रवेदी और आपका बहुत बहुत स्वागत ओम शांति ओम सिर्फ जी एंटी पर चलिए हम शोग की शुरुवात करेंगे एक छोटे से ध्यान के साथ अगर आप इस कारक्रम को देख रहे हैं तो आप जुरूर हमारे साथ ध्यान करें आप एक comfortable seated posture में बैठ चाएं अगर आप पदमासन का अभ्यास कर सकते हैं तो पदमासन सबसे अच्छी meditative seated posture है तो हमारे बॉडी में पदमासन naturally एक बहुत meditative state बना देता है तो अगर आप पदमासन का अभ्यास कर सकते हैं आप करिए और अगर आप नहीं कर सकते हैं तो आप धीरे धीरे अभ्यास करिए और जरूर आप इस आसन को अपनी जिन्दगी में नभाब आएंगे तो चलिए आप पंद ठुड़ी छाती की और लंबी घहनी सांस ने और आप ये विजुलाइज करिए कि जो आपके थौट्स हैं वो आप धीरे धीरे डिस्कनेक्ट कर रहे हैं जैसे हम पोन को हम चार्जर से डिस्कनेक्ट कर देते हैं उसी तरीके से आप अपने माइंड को डिस्कनेक्ट करिए सोशल मीडिया से, वाट्साप से, जो मन की चिंता हैं उनसे और आप फोकिस को धीरे धीरे अंदर ले आएं थौट्स इधर उदर नहीं भाग रहे हैं पर अंतु जादा इन्वर्ड फोकिस हो रहा है लंबी घहरी सांस अंदर और भार सांस अंदर और भार फिर हाथ को जोड़िए, ओम का अचारण अंदर आम मैं हूँ इराथ शुवेदी और इस कारक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हम एक बहुत इंपोर्टन इश्यू पे टच करेंगे वो है हमारी नेक, हमारी गर्दन आज कल सर्वाइकल पेन का एक पेंडमिक हो चुका है सब लोगों को गर्दन में कुछ ना कुछ अर्चन है जो चोचड़े बच्चे हैं, 10, 11, 12 साल के वो आके बोलते हैं कि हमारे हमको गर्दन में दर्द हो रहा है ये क्यों हो रहा है? क्योंकि सब ही लोग स्क्रीन पे टिके हुए हैं स्कूल स्क्रीन पे हो रहा है और जो हम लोग, जो adults हैं, वो पूरे समय हमारी गर्दन नीचे, हम लोग फोन पे लगे हुए हैं, है ना WhatsApp पे, जब हम computer screen में करते हैं, तो हमारी गर्दन ऐसी होती है, जब हम फोन पे होते हैं, तो हमारी गर्दन ऐसी होती है, हम TV भी देखते हैं, तो वैसे हमारी गर्दन ऐस गर्दन में इतना जादा स्ट्रेन आउचका है कि सब लोगों की गर्दन वीक होती आ और फिर क्या होता है कि हम थोड़ा सा भी ऐक्जर्ट किया और हमको बहुत ही जादा स्रॉरवाइक यं स्पेक्ट हो जाता है तो ये जरूरी हो गया है कि सब लोग थोड़े थोड़े neck exercises अपने जिन्दगी में अपनाएं अगर आप phone पे हैं, अगर आप computer screen पे हैं, अगर आप TV देखते हैं और मुझको तो लगता है कि हर कोई ये तीन category में तो आता ही है तो आपको रोज 5 मिनिट की neck exercises करनी चाहिए और इन neck exercises तो ऐसी हैं कि आप इनको कहीं बैटे बैटे भी कर सकते हैं अगर आप office में हैं तो थोड़ा सा break लगके कर सकते हैं अगर आप घर पे हैं तो बस 5 मिनिट का break आप अपनी गर्दन को तो देही सकते हैं यही है हमारी गर्दन जो हमारे पूरे brain को support करता है तो इस गर्दन को हमको थोड़े से प्यार से हमको देखना है और इसलिए योग के जो थोड़े थोड़े व्यायाम होते हैं यह cervical pain के लिए बहुत ही मेतरपूर्ण होते हैं और अगर हम इनको regularly करें तो cervical pain चले जा भी जा सकता है मैं आज आपको थोड़े से व्यायाम बताऊंगी थोड़े से आसन बताऊंगी और फिर इसके बाद मैं आपको थोड़ी से remedies दूँगी जो मैंने खुद अपने जिंदिगी में अपनाए हैं क्योंकि मैं एक राइटर होने के नाते मैं बहुत computer में काम करती हूँ जब मैं किताब लिखती हूँ तो कभी-कभी मैं 10-15 घंटे मुझको computer में काम करना पड़ता है तो मेरी बहुत छोटे से उमर से ही एक neck की problem, cervical pain मेरी जिंदगी में आ गया था तो इसलिए मैंने रोज ये neck exercises की और आज मेरी गर्दन में बहुत कम problem है पलन तू अगर मैंने neck exercises बंद कर दी तो मुझको मालूम है कि अरशन वापस आ सकती है तो neck exercises में regularity बहुत जरूरी है आप ये नहीं सोचें कि मेरी गर्दन ठीक हो गई इसको मैं बंद कर दूँ तो अगर आपको गर्दन की problem हो रही है तो आप अपने neck exercises रोज करें जब problem ठीक हो जाती है फिर भी आप exercises को continue करें इनकी ये खास बात है कि आप इनको कभी भी किसी भी समय कर सकते हैं सिर्फ पांच मिनिट के लिए तो चलिए हम लोग शुरुवात करेंगे मैं तो अभी जमीन पे बैठी हुई हूई हूँ पर आप कुरसी में भी कर सकते हैं उसको बस एक चीज है कि आपकी रीड की हड़ी जो है वह बिल्कुल सीधी होनी चाहिए तो चलिए हम शुरुवात करेंगे एक वोर्म अप के साथ पस हम गर्दन को नीचे और उपर और पीछे और आगे जैसे हम आसन के पहले वोर्म अप करते हैं उसी तरी कि आपको ये भी करना है और ये ध्यान में रखना कि हर आक्शिन आपको स्मूद्ली करना है आप गर्दन को जर्क मत लगाए एक गर्दन बहुत सेंसिटिव एलिया होता है इसको बिलकुल जर्क नहीं करना चाहिए हर मूवमेंट आराम से और वोई चीज लेफट आराम से जो भी आपकी कपासिटी है इसको काफी लोग ऐसे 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 करते हैं ये बिलकुल नहीं करना है आपको धीरे धीरे अवेरनेस के साथ आप अपनी प्रॉब्लम डेफिनिटी ठीक कर सकते हैं और यहां से आप कान को शोडर के और डॉप करें आपको ये मुवमेंट्स आराम से कर나 हैं ये ऐसे नहीं करना है आपको करना है कि बस आप हल्की से ले जा रहे हैं और साइड में स्ट्रेच आ रहा है और आप फिल करिये दोनों और आपको समझ में आएगा कि अर्जन कहा है left side है, right side है, कौन से muscle में problem है और फिर यहां से सिधा हाथ को आप सिर पे ले आईए और इसको आप अंदर प्रेस करिए और अपके सिर को आप हाथ के और प्रेस करिए इसको हम बोलते हैं isometric exercise तो pressure दोनों side से पढ़ रहा है हाथ का pressure सिर पे और सिर का pressure हाथ पे तो यहां पे हम अपनी गर्दन को strengthen कर रहे है इसको अच्छे से आप करते रहिए इस practice को आप तीन से लेके पांच बार भी कर सकते हैं पर थोड़ा सा hold इस हाथ को फलका सा move भी कर सकते हैं और आपको समझ में आएगा कि अर्शन कहा हो रही है आपके neck पे फिर नीचे आए और वही चीज उल्टी ओर और इस कंदे को आप उपर नहीं पर नीचे तो यहां पे आपको stretch मिलेगा तो बहुत सारी चीजें हो रही हैं यहां पे हाथ का pressure सिर पे, सिर का pressure हाथ पे और आप अपने सीधे हाथ को नीचे खीच रहे हैं तो यह muscles stretch और strengthen दोनों हो रहा है एक साथ यहां पे भी आप थोड़ा सा पीछे हाथ को ला सकते हैं और यह देख सकते हैं कि अर्चन कहां पे हो रही है और वापस अब हम करेंगे नेक वोटेशन का भ्यास थुटी को नीचे आराम से आप आराम से इसको तेजी से नहीं बट आराम से करना है और वापस आना है clockwise तो एक बार आप करेंगे clockwise और एक बार करेंगे हम लोग anti-clockwise और इतना ही करें जितना आप कर सकते हैं उसका मतलब आप ज्यादा कोशिश मत करिए कि ज्यादा हम लोग pressure दे रहें आपको बहुत आराम मिलेगा इस सुक्षम व्यायाम से और आप आराम से इसको करते रहेंगे ये जरूर कोशिश करें कि आप सास के साथ इसको कर रहें हैं सास के साथ आपको coordinate करना है इसको आप मिनिमम वन मिनिट दो या तीन मिनिट पी कर सकते हैं और फिर वापस आएं लंबा घहरा सांस और अपना पूरा फोकिस आप अपने गर्दन पे ले आएं जो नेक एक्सरसाइज हम लोग करने वाले हैं ये मेरा बहुत एक फेवर्ट एक्सरसाइज है जो हमारी गर्दन का पुजिशन होता है वो बिलकुल नूट्रल हो सकता है जो हमारी गर्दन का पुजिशन होना चाहिए वो बिलकुल सीधा होना चाहिए तो अगर आप दो उंगलियां को नीचे लेंगे तो आप देखे कि आपकी गर्दन पीछे सीधी है कि आगे ऐसी है या जादा पीछे है क्या होता कि लोगों की गर्दन ऐसी हो जाती है थोड़ इसी आगे पॉइंटेर उनकी ठुड़ी क्योंकि पूरे टाइम अप अम स्क्रीन को देखते रहते हैं तो हमारी गर्दन में पर्मिनेंटली ऐसे हो जाती है परन्त होनी चाहिए ऐसे गर्दन पीछे से बिलको सीधी तो यह जो एक्रिसाइज बता रही हूँ बहुत ही अच्छी है इसको आप ठुड़ी को आगे और पीछे बिस ठुड़ी को आगे पीछे गर्दन को बिलको सीधे रखिए बस आप ठुड़ी को आगे और पीछे कर रहे हैं आपको तरन्त महसूस होगा आपकी गर्दन की मार्श पेशियों से, आपको ऐसे ऐसे नहीं, बिल्कुल सीधे आगे, आगे, पीछे, आगे पीछे, इसको आप ये करिए कि आप आगे आए हैं, फिर पोरा पीछे, आगे, और पीछे ये इतनी beneficial practice है, इसको आप at least 20 times करियो, जब पीछे आते हैं तो पूरा पीछे आईए, फिर आपने हाँ पे होल्ड कर सकते हैं, और फिर छोड़िये, तो पहले आपने dynamically किया, फिर आप पीछे आए, होल्ड किया, और छोड़ें, एक और बार पीछे आए, और छोड़ा, और एक और बार पीछे आए, पूरा पीछे आए, maximum, और छोड़ें, थोड़ा सा आप करें, और नेक्स एक्सरसाइज, तो आप अपनी उंग्लियां लीजे, सिर की पीछे, और सपोर्ट करते हुए पीछे, और आगे, सांस लेते हुए तो गर्दन को पीछे ले आए, हाथ को सपोर्ट रखें, उपर सीलिंग की और, और आगे, सपोर्ट करते हुए पीछे, और आगे, इसको अट लीस्ट आपको टेन टाइम्स करना है, कोई दर्द महसूस नहीं होना चाहिए, हलका सा डिस्कमफर्ट हो सकता है, पर जो एक दर्द है, पेन जो होता है, अगर आप कोई भी प्राक्टिस अवेरनेस के साथ करेंगे, तो आपको तुरंत मालूम पर जाएगा, कि ये पेन है, या ये डिस्कमफर्ट है, आप वापस आजाएं, और अब हम करेंगे एक आसन, आप पेट के बल मैट पे आजाएं, हम लोग करेंगे भुजांग आसन का ब्यास, भुजांग आसन बहुत ही अच्छा लाबधायक आसन है, हाथ शोल्डर के नीचे, और आप उपर आजाएं, और थुड़ा सा उपर उठाएं, और यहां से हाथ को पीछे ले जाएं, और यहां से अपनी थुड़ा को और भी उपर ला सकते हैं, और यहां पर पूरे आप नाक को भी देख सकते हैं या आपके आइस की एक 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 साथ साथ हो जाएगी नसाग्रदृष्टी इसको हम योग में बोते हैं नसाग्रदृष्टी अराब से नीचे आजाएं हम थोगा सा रस्ट करेंगे मकरासन में सिर राइट साइड यहां पर लंबा घेरा सांस और फिर आप उपर आजाएं और आप मैं आपको बहुत ही सुन्दर प्राक्टिस बताऊंगी आप ऐसा एक कुशन ले ले आप इसको बिस्तर की किनारे भी कर सकते हैं आराम से आप नीचे लेज जाएं आप ऐसा एक मसना दीजे और अपने टेल बोन के पास इसको ले आएं आप अपने लेग्स को सीधा ला सकते हैं और यहां से आप नीचे जाएए और आपका जो आपकी जो गर्दन है वो एज पे होनी चाहिए तो आपका सिर पीछे जा सकता है ऐसे और यहां पे अपने हाथ फिलाएए बिस अपने गर्दन को पीछे जाने दीजिए आप यहां पे थोड़ा सा अजस्मेंट भी कर सकते हैं आप गर आपको लगे कि थोड़ा सा आप पीछे आ जाएए तो पीछे भी आ सकते हैं क्योंकि जो सिर का उपर वारा हिस्सा है वो नीचे होना चाहिए जमीन पे और इसको आप थोड़ा कोशिश करिए कि आप अंदर ले आए ठुड़ी पूरी उपर और यहां पे आप अपने गर्दन को खोलिए और यहां बहुत सुन्दर आपको ट्राक्शिन मिलेगा गर्दन को फिर आलाम से आप पिलकु आलाम से आपको उपर आना है कोई भी जर्क नहीं लगना चाहिए अगर आपको बार बार स्रवाइकल पेन हो रहा है बार बार गर्दन में अर्चन हो रही है तो आपको रोज एक सेल्फ मसाज करना चाहिए आप थोड़ा सा नारील का तेल ले उसके अंदर आप थोड़ा सा पुरी नका से कद तेल डाल सकते हैं या लाविंडर का तेल दाल सकते हैं, दो या तीन बूंध बस इसको आप अच्छे से हाथ में मलिए और इस मिशरन को आप अच्छे से पुरे गर्धन पे लगाएं पूरा लगाना है और इसको आपको मलना है थोड़े समय के लिए, अच्छे से मलना है पांच मिनिट के लिए पूरा, इसको हम खुद भी कर सकते हैं, नारिल का तेल, पुदीना का तेल और लाविंडर का जो तेल होता है, ये मिश्रन बहुती पोटेंट होता है, बहुती गर्दन की मास पेशियों के लिए, तो अच्छे से इसको डब करना है, कि आपको वो गर्माहट महसूस होए गर्दन में, और ये आपको रोज रात को करना है, सोने के पहले, अगर आप इसको दिन में दो या तीन बार कर सकते हैं, तो बहुती अच्छा है, परंतु, सोने के पहले, ये सबसे जरूरी है, क्योंकि रात भर फिर हम इसके बेनेफिट ले लेंगे, मैं ये खुद करती हूँ, काफी साल पहले, मुझको बहुत से वीर सवायकर का पेन हुआ था, और मैंने ये ही आसन किये थे, ये ही व्यायाम किये थे, और ये ही मिश्ण मैंने इस्तमाल किया था, और आज मैं शीर सासन में एक एक घंटे के लिए मैं अभ्यास कर लेती हूँ, तो इसलिए हर चीज हम योग के द्वारा ठी कर सकते हैं, तो आपका बहुत-बहुत धन्यवाद मेरे साथ इस योग की यात्रा में जुणने के लिए, अब हम मिलेंगे अगली बार ए सुग्षाओ ऑगली अगली था प्याद गिए, अब हम पारा ठी कर लिए डिग मैं अभ्याद कर दो आटे कर दो तू हमें नहाद कर दो हमें आप